नमस्कार मैं हूं सक्रवार सुमंत और आप देख रहें पीपी न्यूज 24 नायप तहसिलदार का बिबादित बयान थमने का नहीं ले रहा नाम खबरजन पदगाजीपुर के सेवराई तहसिल छेतर सहे जांग गौहमर कानुन को सरकिल में कारणत नायप तहसिलदार हिम्मत बहादुर द्वारा तहसिल पर सर में सारजनिक अस्तान पर खड़े होकर विबादित बयान तूल पकड़ता जा रहा है नायप तहसिलदार के विबादित बयान को लेकर सेवराई तहसिल छेतर के अधिवक्ताओं में कापी आक्रोस में आपते हैं अधिवक्ताओं ने नायप तसिलदार को बर्खास्त कर उनके विरुद मुकदमा दर्ज करने की मांग करते हुए अधिवक्ताओं ने क्या कुछ बताया आईए आप भी सुने असुक कुमार सिंगे डोकेट अध्यक्ष तरसिल बारेश्विश्वराई क्या है मामलाज देखा जा रहा है आप लोगी हमारे हाँ एक नायप तसिलदार के पद पे हिम्मत बहादुर जो की देवी देवताओं के संब्द में अब सब्द बोल रहे हैं वो इस कैंपस में बोले हैं इसलिए हम सारे अधिवक्ता शुब्द हैं और शासन से यह मांग करते हैं कि इनको बर्खास्त किया जाए इसके लिए आप लोगों के तरफ से अभी पत्रक डियम साहब को दिया जाएगा इसों को फायार दर्ज करने के लिए दिया जाएगा यदि अफायार दर्ज नहीं ह भूर निन्ननी है और सनातन दर्म हिंदू दर्ब के खिलाप है इनको ततकाल ततकाल भंग से त्रॉंद इनको बर्खास किया जाए हम लोगों की यह मांग है मैं अनिल कुमार उपाध्याप कुरू उपाध्याप सिविल बार एसोसेशन जर्पत गाजी को दूसों चोरानविर का पराज किया इपीशी के ता उसने जो हे हिंदू भावनाओं को ही नहीं धार्मिक भावनाओं को चाह किसी भी धर्म में संप्रदाय करा हो उसने यह कहा है कि जो लग कुझा पाठट करते हैं जो भागवान का नुल्हीं करते हैं वो लोग भ्यकूप यानि किसी भी धर्म में की वेगाव है और राम मंदिर का निर्माण धनुगाई का साधन है ऐसे व्यक्ती को ततका निलंबिक करते हुए कदा चार अपने चेत्र के तमाम खबरों के लिए पीपी नुई 24 से जुड़े रहें अपने जो कि अपने में खोराइब के दू नुषपा है